और दोस्तो मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो फिल्मी ओपेनियन अब जब आप ये वीडियो को देख रहे हो तो लगभग सुभा का पाँच बच चुगा है और आपको लग रहा होगा कि ये क्या पागलपंति है कि सुभा के पाँच बजे कोई कोई फिल्म का देखे आप ये वीडियो को पॉस्ट कर दीजिए यहां पे और जाके अगर आपके पास दो घंटे का समय बचा हुआ है तो पहले जाके आप इस मुवी को देखिए देखने के बाद अगर आपको लगता है कि मैंने आपको सठीक रिकमेंडेशन जो है वो दिया है तो आप म इसको कह रहा हूँ दोस्तों क्योंकि यह एक फिल्म जो है ना देखे पहली तो चीज जो यह है कि इसकी जो मेकर्स है मतलब अपुर्व सिंकर की जो इससे पहले टीवी एफ की आइस्पिरेंट्स जैसे फिल्म वेब सीरीज बना चुकी है तो उपे निगरी काफी बड़ा ह हो जाता है और टेलर देखने के बाद पता चल गयाता है कि मनोज वाचपाई जी ने कमाल का कामी इसके अंदर में किया है तो यह दो चीज तो तैर थी लेकिन इसके अलावा एक कोट रूम ड्रामा के अलावा इसके अंदर में क्या है वो इस फिल्म को एक महान फिल्म बनात तो यह सी एक बाबा जी की कहाणी है, जो एक नावाली का लड़की के साथ को छेर खानी कर लेते हैं और उसके तहट एक केस जो है उसके उपर बनता है और उसके उपर है कोड प्रोसेसिंग जो चलती है तो देखिए ये कहानी तो वो काफी सिंपल सी है आपको लगड़ा होगा कि भाई ये तो हम लोग बहुत बार सुन चुके है बहुत बार देख चुके इसमें अलगपन क्या है अब दोस्तो अगर मैं बात करूँ इसकी पॉजिटिव साइड लेकर अगर मैं बात करना अपना पिठाड़ा अगर मैं खोलना चालू करूँ दोस्तों इसके अंदर में जो सबसे बरा जो चीज है न जहांपे बताया जाता है कि शिव जी रामायन के बाद जब रावन का वद्ध कर दिया जाता है और रावन सबसे बरा शिव भक था तो वो शिव जी को बुला रहे थे अपने मोक्ष पाने के लिए और उस वक्त शिव जी ने उसको मना कर दिया, शिव जी ने उसको खमा नहीं किया, क्योंकि उसका जो पाप है, उस पाप को महापाप के तहट उसको किना जाए, लेकिन वो महापाप क्या है, इस फिल्म के अंदर में आपको बताया गया, कि पाप बहुत बड़ा पाप और महापाप के अंतर में अंतर क्या है एक बार आप वो चीज देख लोगे न तो आपके लाइफ में भी वो सीख बन जाएगा कि कौन साप आप सही है, कौन साप आप करना चाहिए और कौन साप आप आपको जिंदगी में सोचना भी नहीं चाहिए तो इतना बड़ा एक लाइफ का सीख जो है ये फिल्म आपको देती है उसी के साथ दोस्तों, उसी के साथ और एक चीज भी आपको ये फिल्म जो है वो सिखाती है कि ये कुछ भी कोई भी सिचुईशन में देखिये, एक कठोड से कठोड सिचुईशन आपके लाइफ में आ सकता है घर्व और शत्य के राह में आपको चलना है शयद ऐसा राह में चलते हुए आपको ऐसा लोग या मौल पर ऐसा जगा आपको मिल जाएगा जिसमें आपको बहुत सालों से बिलिफ है, जिस चीज को आप बहुत मन से, बहुत भक्ती से आप उसको मानते हो, लेकिन अगर आपके सामने वो भी गुनेगार के तहट खराब हो जाए, तो आपको उसके एगेंस में डटे रहना है, वो वाला चीज इसे फिल्म आपको सिखा जाती है, वो चीज आपको यहाँ पर दिखाया जाती है, अब दोस्तों सबसे बड़ा गुनेगार कोन है, जो धर्म के और पे, धर्म के पीछ धर्म को अपना धाल बना के उसके पीछे से अगर आपके साथ कोई गुना कर रहा है, तो उससे बड़ा क्राइम कुछ नहीं होत है, एक एक लड़ाई का बहुत बड़ा जजवा जो है, आपको इस फिल्म से मिलने वाली है, जो यहाँ पर बोल सकते हैं, मनोज बाचवई की केरेक्टर में दिखाएगे लिए, दोस्तों मनोज बाचवई का परफॉर्मेंस ला जवाब है, काभीर तारीफ है, लेकिन मैं उससे भी ज़्यादा कहना चाहूंगा कि उनका जो कैरेक्टर लिखा गया है, कि वो इनसान जो अपने रिलेशन्शिप में भरोसा करता है, जो अपने भगवान पे भरोसा करता है, और पूरा फिल्म के अंदर में वो रिलेशन और भगवान के पती उनकी भकती जो है, उनक माल का लगा है और एक चीज़ कहना चाहूंगा दोस्तों कि इस फिल्म की जो प्रोग्रेशन है कि आपको धीरे-धीरे महसूस होगा कि जो बाबा जी है बिसिकली वो बाबा जी जो है वो फर्स ने वाले है बाबा जी पहले वो दो महीने के लिए रुकना पड़ता है, दो हपते के लिए रुकने के लिए बोलता है, फिर दो महीना होता है, फिर छे महीना होता है, और आखिर में जाके वो बंदा जो है, वो अपना मूँ खोली नहीं काता है, फिल्म के अंदर में डायलोग कमाल की है, फिल्म के अंदर में जितने भी माल लीजिए जितने भी arguments किया गया ना कहीं पे आपको unrealistic लगेगी नहीं और कहीं पे आपको cinema के लिए उसको थोड़ा तोड़ मरोड के थोड़ा और भी मज़ेदार बनाके उसके चसका लगा के उसको पेश नहीं किया गया arguments काफी valid है और काफी informative है पॉसको आइन के बारे में आपको काफी अच्छा पता चलेगा अपने इंडिया की legal system के बारे में काफी आपको पता चलेगा बहुत सारे ऐसे दलिले और बहुत सारे ऐसी आप बोच सकते arguments दिखाईए यह जो आपको भी जानना बहुत ही बहुत ही जरूरी है तो वो सारी चीजे जो है इस फिल्म के अंदर में दिखाईए यह है दोस्तो कमाल की फिल्म है negotiation skill के उपर आपके अगर training से यह तो आप इस फिल्म को देख सकते हो आपको कैसे अपना जो खुद को defend कैसे करना है आपको अगर सही हो तो अपने आपको कैसे present करना है वो अगर आपको जानना है जो आपके professional life में भी आपको help कर सकता है वो अगर आपको जानना है तो यह फिल्म आपके लिए must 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 watch फिल्म है दोस्तो सिर्फ entertainment के नजरिया से मत देखिए यह फिल्म आपकी सोच बदलने में मजबूर कर देगी यह फिल्म जो है आपको मतलब आप बोल सकता है अगर आप सुबा office जाने से पहले यह अपना business में जाने से पहले अपना कोई भी काम करने से पहले अगर दो घंट आप इस फिल्म को देख लोगे इसका असर आपको अकला साथ दिन तर चलेगा इसका सोच आपका पूरा दिन आपको सोचने पर मजबूर कर देगी इस किसम का फिल्म यह है सिर्फ एक बंदा काफी है दोस्तों मुझे पता नहीं कि रिव्यू काफी है या नहीं आपको उसाहित करने के लिए इस पर्टिकुलर फिल्म को देखने के लिए लेकिन अगर आप ये वीडियो के देखते हो और जाकी ये फिल्म को आप देखते हो सकता हो कि मेरा जो परिश्रम है वो डिफिनिटली सार्थब हुआ है दोस्तों यही था सिर्फ एक बंदा काफी है फिल्म का रिविव आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में आकर बता सकते हो और फिल्म अगर अच्छी लगी है तो कृपिया इस चैनल को सब्स्राइब कर लिजेगा मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में तक तक के लिए आलविदा